नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
आठवीं, नौवीं, ग्यारहवीं की परीक्षा का शेड्यूल जारी। Jharkhand एकेडमिक काउंसिल Ranchi ने आठवीं, नौवीं व ग्यारहवीं की परीक्षा का शेड्यूल जारी कर दिया है। जैक द्वारा जारी शेड्यूल में कहा गया है कि कक्षा आठ की पहली साध्यविक परीक्षा 2022 का आयोजन निर्धारित परीक्षा केंद्रों पर किया जाएगा। टर्म वन की परीक्षा ओएमआर सीट के माध्यम से ली जाएगी। इस परीक्षा में प्रत्येक विषय से 50 अंकों के मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन पूछे जाएंगे। साथ ही 100 अंकों का आंतरिक मूल्यांकन विद्यालय स्तर पर ही किया जाएगा। बता दें, सभी विद्यालय प्रधानों को दिशा निर्देश दिया गया है कि वे 26 अप्रैल से जैक की वेबसाइट से बच्चों का प्रवेश पत्र डाउनलोड करें। साथ ही आंतरिक मूल्यांकन के अंकों को वेबसाइट के माध्यम से ही ऑनलाइन अपलोड किया जाएगा। आठवीं कक्षा की परीक्षा 10 मई को दो पालियों में ली जाएगी, जिसमें पहली पाली नौ बजकर पैंतालीस मिनट से एक बजे तक, जबकि दूसरी पाली दो बजे से पाँच बजकर पंद्रह मिनट तक होगी। कक्षा नौवीं की परीक्षा पाँच मई से और ग्यारहवीं परीक्षा सात मई से। जैक द्वारा जारी शेड्यूल में नौवीं कक्षा की परीक्षा पाँच और छः मई से आयोजित होगी, जिसमें पहली पाली नौ बजकर पैंतालीस मिनट से एक बजे तक, जबकि दूसरी पाली दो बजे से पाँच बजकर पंद्रह मिनट तक होगी। बता दें, पाँच मई को पहली पाली में हिंदी ए, हिंदी बी और अंग्रेजी की परीक्षा होगी, जबकि दूसरी पाली में गणित और विज्ञान की परीक्षा होगी। वहीं जैक द्वारा जारी शेड्यूल में ग्यारहवीं की कक्षा परीक्षा सात, आठ व नौ मई को आयोजित की जाएगी, जिसमें सात मई को पहली पाली दस बजकर पैंतालीस मिनट से बारह बजे तक कोर लैंग्वेज साइंस व कॉमर्स के लिए, हिंदी आर्ट्स व कॉमर्स के लिए होगी। Jharkhand में मौसम ने फिर से करवट ली है। राज्य के कई इलाके में शुक्रवार को हल्के से मध्य दर्ज की बारिश होगी। 40 से 50 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवा का बहाव में गर्जन और वज्रपात भी होगा। इस दौरान उत्तर पूर्वी एवं दक्षिणी भाग में कुछ जगहों पर ओलावृष्टि के भी आसार हैं। ऐसा उत्तर पूर्वी मध्य प्रदेश में साइक्लोनिक सर्कुलेशन के बनने और एक टर्फ लाइन के इस सिस्टम से जुड़ने के साथ तेलंगाना तक कायम रहने की वजह से हो रहा है। कोरोना के नए केस में 80 प्रतिशत उछाल। देश भर में पिछले कुछ दिनों से बढ़ रहे कोरोना के मामले में बीते 24 घंटे में 80 प्रतिशत उछाल दर्ज किया गया है। बता दें, दिल्ली में अकेले 1009 कोरोना वायरस संक्रमितों की पहचान की गई है। एक दिन में कुल 40 कोरोना संक्रमितों की मौत भी हुई है, जबकि अकेले केरल में 34 कोरोना वायरस संक्रमित मरीज ने जान गंवाए। नए मामलों में भारी उछाल के पीछे कोरोना के नए वेरिएंट को वजह माना जा रहा है। स्वास्थ्य मंत्रालय के आंकड़े के मुताबिक 24 घंटे में दो हज़ार सड़सठ नए केस मिले, जबकि एक दिन पहले 1250 कोरोना संक्रमित के मामले सामने आए थे, जबकि सिर्फ एक कोरोना संक्रमित की मौत हुई थी। बता दें, सक्रिय मामले बढ़कर 12,340 पर पहुंच गए हैं।
किसानों के लिए बड़ा कदम उठाने जा रही Jharkhand सरकार। Jharkhand में अब तक सरकारी सुविधा से वंचित किसानों के लिए एक अच्छी खबर है। सरकारी योजना से वंचित किसानों को राज्य की हेमंत सोरेन सरकार बहुत जल्द प्राथमिकता के आधार पर योजना का लाभ देने जा रही है। बता दें, Jharkhand मंत्रालय में कृषि, पशुपालन एवं सहकारिता विभाग की समीक्षा बैठक के दौरान राज्य के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने अधिकारियों को ये दिशा निर्देश दिया। समीक्षा बैठक के बाद कृषि मंत्री बादल पत्रलेख ने कहा कि इसका मकसद हर एक किसान तक सरकार की योजना का लाभ पहुंचाना है। राज्य में इस तरह की लगातार सूचनाएँ आ रही है कि कुछ खास किसानों को ही सरकार योजना का लाभ बार बार मिल रहा है। ऐसे में गठबंधन सरकार ने नए किसानों तक सरकारी योजना पहुंचाने का निर्णय लिया है। Jharkhand में इतनी भीषण गर्मी कभी नहीं देखा, सीएम Hemant. Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन गुरुवार को रामगढ़ के मांडू प्रखंड के हेसागढ़ा में झामुमो के केंद्रीय महासचिव फागू बेसरा के घर शादी समारोह में हिस्सा लेने पहुँचे। यहाँ वे हेलीकॉप्टर से पहुँचे थे। सीएम ने वर वधु को आशीर्वाद दिया। इस दौरान सूबे में पानी की समस्या से जुड़े सवाल पर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा है कि कुछ चीजें अप्रत्याशित होती है। इतनी भीषण गर्मी सूबे के लोगों ने कभी देखा भी नहीं होगा। उन्होंने कहा कि आने वाले समय में हमें क्या क्या देखने को मिलेगा कहना बड़ा मुश्किल है, लेकिन सरकार हर संभव हर समस्या का समाधान निकालने के लिए तत्पर है। वर्तमान हालात पर सरकार की पूरी निगाह है। प्रवासी कामगारों के लिए गुमला में खुला सहायता केंद्र। प्रवासी श्रमिकों और कामगारों के लिए Jharkhand के गुमला में safe and responsible migration initiative केंद्र का शुभारंभ किया गया। यह केंद्र जिला श्रम एवं रोजगार कार्यालय के तत्वावधान में जिला स्तरीय सहायता प्रकोष्ठ के रूप में तथा जिला श्रम एवं रोजगार अधिकारी के पर्यवेक्षण में कार्य करेगा। इसके जरिए गुमला के अंदर अंतर्राज्यीय प्रवासियों और उनके परिवारों की पहचान की जाएगी ताकि ऐसे श्रमिकों एवं कामगारों की सामाजिक सुरक्षा सुनिश्चित की जा सके। Ranchi के स्कूल कॉलेजों के पास सादे लिबाज में तैनात होंगे पुलिसकर्मी। Ranchi शहर में स्कूल व कॉलेजों के आसपास की सुरक्षा बढ़ाया जाएगा। वहां आसपास सादे लिबाज में पुलिसकर्मी तैनात किए जाएँगे। बता दें, सिटी एसपी अंशुमान कुमार ने क्राइम मीटिंग के दौरान निर्देश दिया। क्राइम मीटिंग में शहर के डीएसपी और थानेदार के साथ क्राइम मीटिंग कर रहे थे। उन्होंने थानेदारों से कहा कि स्कूल कॉलेजों के बाहर किसी भी हालात में बदमाशों का जमावड़ा नहीं लगे, इसके लिए पुलिसकर्मी की तैनाती के साथ गश्त भी लगाई जाए। सिटी एसपी ने क्राइम मीटिंग में सभी थाना में हो रहे कार्यों की समीक्षा भी की।
Hemant सोरेन का मुफ्त पेट्रोल नहीं ले रहे झारखंडी। Jharkhand की हेमंत सोरेन सरकार की महत्वाकांक्षी पेट्रोल सब्सिडी योजना के अपेक्षा अनुरूप परिणाम न देने को खाद्य सार्वजनिक वितरण एवं उपभोक्ता मामले के विभाग ने गंभीरता से लेते हुए सभी जिला आपूर्ति पदाधिकारियों को इसे गति देने का निर्देश दिया है। विभागीय सचिव हिमानी पांडे के स्तर पर सोमवार को हुई ऑनलाइन समीक्षा बैठक में सभी डीएसओ को इस संबंध में निर्देश दिया गया। केंद्र महँगाई को नियंत्रित करने में पूरी तरह फेल, रामेश्वर उरांव। वित्त तथा खाद्य आपूर्ति मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव ने कहा है कि केंद्र सरकार महँगाई को नियंत्रित करने में पूरी तरह से विफल साबित हुई है। केंद्र सरकार के पास महँगाई पर काबू पाने के लिए कोई रोड मैप नहीं है, जबकि बढ़ती महँगाई से आम आदमी त्रस्त है। गरीब और मध्यम वर्गीय लोगों के लिए परिवार चलाना अब काफ़ी मुश्किल हो गया। स्थिति इतनी खराब हो गई है कि अब लोग भुजिया बनाने से बच रहे हैं, क्योंकि इसमें सरसों तेल ज़्यादा लगेगा, उसकी जगह सिर्फ चोखा खाने को विवश हैं। Jharkhand में भीषण गर्मी के बीच बिजली संकट। Jharkhand भीषण गर्मी की चपेट में है। तपिश के बीच सूबे में बिजली की मांग बढ़ गई है, लेकिन इस बढ़ी मांग के बीच सूबे में बिजली की आपूर्ति घट गई है। इससे पूरे राज्य में बिजली संकट गहरा गया है। बता दें, राज्य में बिजली की मांग और आपूर्ति में 400 से साढ़े चार सौ मेगावाट के अंतर से लोड शेडिंग की मार पड़ रही है। शहरों में औसतन उन्नीस और ग्रामीण इलाकों में 16 से 17 घंटे ही आपूर्ति से जनजीवन प्रभावित हो गया है। लोड बढ़ने के साथ ही स्थानीय खराबियों और राष्ट्रीय स्तर पर बिजली की उपलब्धता कम होने से हालात बिगड़ गए हैं। पंचायत चुनाव ओबीसी आरक्षण मामले पर 25 अप्रैल को सुनवाई। पंचायत चुनाव में ओबीसी को आरक्षण देने के लिए दायर याचिका पर अब सुप्रीम कोर्ट की तीन जजों की बेंच सुनवाई करेगी। गुरुवार को जस्टिस ए एम खानविलकर और जस्टिस अभय एस ओका की अदालत ने मामले को तीन जजों के बेंच में स्थानांतरित करते हुए सुनवाई 25 अप्रैल को निर्धारित की। बता दें, आजसू के सांसद सीपी चौधरी ने सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर की है। Jharkhand में ड्रॉप आउट बच्चों की संख्या चिंताजनक, केंद्रीय मंत्री। Jharkhand में ड्रॉप आउट बच्चों की संख्या को लेकर केंद्रीय शिक्षा एवं विदेश राज्य मंत्री डॉक्टर राजकुमार रंजन सिंह ने चिंता जताई है। Ranchi के उपायुक्त कार्यालय से मिली जानकारी के अनुसार यहां कक्षा एक से छह तक ड्रॉप आउट बच्चों की संख्या अधिक है। मंत्री ने Ranchi के उपायुक्त को इस दिशा में आवश्यक निर्देश दिया है। मंत्री ने ड्रॉप आउट लड़के और लड़कियों की संख्या अलग अलग करने और दोनों के ड्रॉप आउट करने के कारणों को अलग अलग अध्ययन कराने को लेकर दिशा निर्देश दिया।
सीएम Hemant को पद से बर्खास्त करने की मांग। सूबे के पूर्व मुख्यमंत्री सह भाजपा विधायक दल के नेता बाबूलाल मरांडी ने सीएम Hemant सोरेन को बर्खास्त करने की मांग की है। उन्होंने कहा है कि सीएम पद पर रहते हुए सीएम सोरेन ने गड़बड़ी की है। सीएम Hemant के साथ साथ माइंस मिनिस्ट्री है और अपने ही नाम से खनन पट्टा लिया हुआ है। यह कोड ऑफ कंडक्ट का उल्लंघन है। बाबूलाल ने गुरुवार को सर्किट हाउस में पत्रकारों से कहा कि कोड ऑफ कंडक्ट सरकारी कर्मियों के अलावा जितने भी लोक सेवक होते हैं, चाहे वह मुख्यमंत्री हो, प्रधानमंत्री हो या मंत्री हो, सभी पर लागू होता है। सीएम Hemant पद पर रहते हुए इसका उल्लंघन कर चुके हैं। सीबीएसई दसवीं बारहवीं परीक्षा 26 अप्रैल से। केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड 26 अप्रैल से कक्षा दसवीं और बारहवीं कक्षा टू की बोर्ड परीक्षा आयोजित करने के लिए पूरी तरह तैयार है। बता दें, परीक्षा सुबह साढ़े दस बजे से शुरू होगी और दो पालियों में अलग अलग आयोजित की जाएगी। इस साल बोर्ड ने दोनों कक्षाओं के लिए लगभग सभी विषयों में दो परीक्षाओं के बीच अधिक अंतराल दिया है। इस बीच सीबीएसई बोर्ड ने स्कूलों के साथ आंसर शीट के कलर कोड और परीक्षा की तारीखें, शेड्यूल व अन्य जरूरी विवरण साझा किया है। गुमला के भरनो में जंगली भालू के हमले से तीन की मौत। गुमला के भरनो प्रखंड के करंज थाना क्षेत्र स्थित अम्बेरा नागेशिया टोली में गुरुवार को सुबह और शाम जंगली भालू के हमले की दो घटनाओं में दादा पोते और एक महिला की मौत हो गई, जबकि एक अन्य गंभीर रूप से घायल हो गया। मृतकों में ललित किसान छप्पन वर्षीय, सुभाष किसान सत्रह वर्षीय और पति देवी शामिल हैं। ललित और सुभाष रिश्ते में दादा पोता हैं, जबकि घायल मंगलेश्वर किसान सुभाष का चाचा है। वहीं पति देवी पर भालू ने शाम को उस समय हमला किया जब वह ललित और सुभाष के अंतिम संस्कार से घर लौट रही थी। करिया मुंडा की फिर बिगड़ी तबीयत। खूंटी से आठ बार लोकसभा सदस्य रहे भाजपा नेता पद्म विभूषण करिया मुंडा की तबीयत बिगड़ गई है। तबीयत बिगड़ने पर उन्हें खूंटी से Ranchi मेडिका अस्पताल तक ग्रीन कॉरिडोर बनाकर लाया गया। पूर्व सांसद को मेडिका में भर्ती कराया गया है, यहां उनका इलाज चल रहा है। बता दें, डॉक्टर विजय मिश्रा और डॉक्टर राजेश सिंह की देखरेख में टीम पूर्व सांसद करिया मुंडा के हालात पर नजर रखे हुए हैं। फिलहाल उनकी स्थिति स्थिर है। Ranchi के रिम्स में दो महीने बाद भर्ती हुआ ब्लैक फंगस का मरीज। Jharkhand की राजधानी Ranchi से बड़ी खबर आ रही है, जहां रिम्स अस्पताल में दो महीने बाद ब्लैक फंगस मरीज मिलने का मामला सामने आया है। मिली जानकारी के अनुसार रिम्स में कोरोना का एक संक्रमित मरीज भर्ती है, जिन्हें मिनिमम ऑक्सीजन सपोर्ट पर रखा गया है। वहीं रिम्स का डेंगू वार्ड, जिसे कोरोना की दूसरी लहर के बाद mucormycosis black fungus ward बनाया गया था, वहां एक ब्लैक फंगस का मरीज भर्ती है।
विभागीय लापरवाही से महिला पुलिसकर्मी के गर्भस्थ शिशु की मौत। स्पेशल इंडियन रिजर्व बटालियन में कार्यरत बिरहोर समाज की गर्भवती महिला आरक्षी सरोज बिरहोर के गर्भ में पल रहे सात माह के शिशु की मौत विभागीय लापरवाही के चलते हुई थी। हालाँकि इस मामले में एसआईआरबी के इंचार्ज एसआई दामोदर को सस्पेंड कर दिया गया है और तीन पर कार्रवाई के लिए जाँच चल रही है। बता दें, सरोज को Ranchi के डॉक्टर ने आराम करने की सलाह दी थी। ऐसी स्थिति में उसे Ranchi से सिमडेगा भेज दिया गया था। उसने काफ़ी आग्रह किया पर किसी ने उसकी नहीं सुनी। खूंटी में भोज खाने के बाद तीस से अधिक बीमार। खूंटी जिले के मुरहू थाना क्षेत्र के हस्सा गाँव में मुंडन संस्कार का भोज खाने के बाद तीस से अधिक लोग बीमार पड़ गए। सभी को देर रात सदर अस्पताल में भर्ती कराया गया है, जहाँ एक को छोड़कर सभी की स्थिति सामान्य है। जानकारी के अनुसार बुधवार को हस्सा गाँव के राधेश्याम नायक के घर मुंडन संस्कार का कार्यक्रम था। रात को वहाँ भोजन का आयोजन किया गया था। एक मरीज ने बताया कि बूंदिया खाने के एक घंटे के बाद सभी को उल्टी होने लगी। आनन फानन में सभी को सदर अस्पताल में भर्ती कराया गया। लोहरदगा में 29 अप्रैल से तीन दिवसीय साइंस फिल्म फेस्टिवल का आयोजन। लोहरदगा में 29 अप्रैल से Jharkhand साइंस फिल्म फेस्टिवल का होगा आयोजन। बता दें, फिल्म फेस्टिवल का उद्देश्य युवाओं को फिल्म के प्रति जागरूक करना और वो समझ विकसित करना है, जिसके माध्यम से फिल्म की समझ और इस दिशा में काम करने के लिए प्रति रुचि बढ़े। इस फिल्म फेस्टिवल में 30 से 35 फिल्में आमंत्रित की गई है, जिनका चयन किया जाएगा। जो फिल्में तय मानकों पर खरी उतरेगी, उन्हें ही इस फिल्म फेस्टिवल में शामिल किया जाएगा। रामगढ़ पंचायत के लोग पंचायत चुनाव का बहिष्कार कर रहे। Jharkhand के रामगढ़ जिले के पतरातू प्रखंड की हेसला पंचायत के पंचायत समिति सदस्य रहे बैजनाथ राय ने राज्य निर्वाचन आयोग को पत्र लिखा है, जिसके जरिए उन्होंने हेसला पंचायत में Jharkhand पंचायत चुनाव का बहिष्कार करने की जानकारी दी है। आपको बता दें कि इस पंचायत की कुल 212 एकड़ जमीन सरकार के द्वारा जियाडा को हस्तांतरित कर दी गई है और शेष परिसंपत्ति के प्रशासक द्वारा आवंटित आवास धारकों को हफ्ते भर में आवास खाली करने का तुगलकी फरमान जारी किया गया। इससे नाराज लोगों ने पंचायत चुनाव का बहिष्कार करने का निर्णय लिया है। धनबाद के चिरकुंडा क्षेत्र में अवैध खनन के दौरान खदान धंसने से सत्तर लोगों के फंसे होने की आशंका। धनबाद जिले के चिरकुंडा एरिया स्थित डुमरी जोड़ में अवैध उत्खनन के कारण बाबू डंगाल चांच में खदान धंस गई। इस हादसे में करीब सत्तर लोगों के दबे होने की आशंका है। सभी बंगाल क्षेत्र के बताए जा रहे हैं। इस हादसे के बाद दो जेसीबी मौके पर पहुंचकर दबे लोगों को निकालने में जुटी है। बताया गया कि बीसीसीएल के अस्थायी रूप से बंद खनन क्षेत्र में यह हादसा हुआ।
बीआईटी मेसरा में होटल मैनेजमेंट और एमसीए में दाखिला शुरू। बीआईटी मेसरा में चार वर्षीय पूर्णकालिक bachelor of hotel management and catering technology और एमसीए पाठ्यक्रमों में दाखिला के लिए ऑनलाइन आवेदन शुरू कर दिया गया है। विद्यार्थी संस्थान की वेबसाइट पर आवेदन कर सकते हैं। सामान्य व ओबीसी को पंद्रह सौ एवं एससी एसटी के विद्यार्थियों को एक हज़ार रुपये आवेदन शुल्क ऑनलाइन जमा करना होगा। Jharkhand में न्यूनतम मजदूरी बढ़ी, महंगाई भत्ता उन्नीस प्रतिशत। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन की अगुवाई वाली Jharkhand सरकार ने बड़ा फैसला लिया है। Jharkhand में कामगारों को सरकार ने बड़ी खुशखबरी दी है। अब उन्नीस प्रतिशत वीडीए के साथ उनकी न्यूनतम मजदूरी भी बढ़ा दी गई है। दैनिक मजदूर या दिहाड़ी पर काम करने वाले श्रमिक को रोज कम से कम तीन सौ छब्बीस रुपये मिलेंगे। राज्य सरकार ने विभिन्न श्रेणी के नियोजनों में कार्य करने वाले मजदूरों के लिए लगभग उन्नीस प्रतिशत परिवर्तनशील महंगाई भत्ता निर्धारित किया है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.